हेलो दोस्तों, आ, मेरा नाम Abhay Kumar है और आज हम लोगों के साथ बातचीत करने के लिए Dr. John Dayal साहब अभी मौजूद हैं और मौजू जो है वो भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आ, आपको पता है कि भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi साहब अभी Pope से मुलाकात किए हैं और वहाँ पे दोनों के बीच में जो इमेजेस और जो तस्वीर जो हमारे पास फुटेज आए हैं वो बहुत ही मधुर संबंध और बहुत ही ऐसा लग रहा था कि बहुत प्यार उस मीटिंग में भरी हुई है। तो ये बहुत एक इम्प्रेशन क्रिएट कर रहा है कि क्या जो प्रधानमंत्री जी जिनकी ट्रेनिंग जो है वो एक Hindu Nationalism यानी हिंदू कट्टर पंथी विचारधारा में जो उनका उनकी ट्रेनिंग हुई है, क्या उससे वो अपने आप को अलग कर रहे हैं या क्या पार्टियां कुछ अलग हो रही हैं जो Hindutva की पार्टियां हैं, या सिर्फ ये कुछ दिखावा था? क्योंकि हमें ये नहीं भूलना चाहिए था, भूलना चाहिए कि कुछ दिन पहले ही Stan Swamy की जिस तरह से क्रूरता के साथ जिस तरह से उनकी हत्या की गई थी, तो उसके बाद से क्या कुछ बदलाव आया है, इस पे जॉन दयाल साहब से बेहतर मुझे नहीं लगता कि मेरे पास या आपके पास कोई दीगर कोई शख्सियत है। तो sir thank you very much sir हम लोगों से बात करने के लिए।
शुक्रिया।
जी, तो पहला सवाल बगैर किसी फॉर्मेलिटीज के कि जब आप अल जजीरा पे या किसी चैनल पे प्रधानमंत्री जी को Pope साहब से मिलते हुए देखें और बहुत ही अच्छी तस्वीर आ रही थी, तो आप अपने आप को एक पत्रकार, एक राइटर, एक ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट और एक ईसाई होने के नाते आपके दिलों में क्या चल रहा था? जी।
और सिर्फ ईसाई नहीं, कैथोलिक, जो कि Pope का सेक्शन है। नहीं, क्योंकि मैं Pope को भी जानता हूँ और श्री नरेंद्र भाई मोदी को भी जानता हूँ, और ये भी मेरे मन में काफ़ी साफ है कि दोनों का जो नुक्ते नज़रिया है ज़मीनी चीज़ों पर, दोनों का जो भावनाएं हैं, दोनों का जो दृष्टिकोण है इंसानियत के ऊपर, दोनों का जो दृष्टिकोण है इंसान इंसान से कैसे बर्ताव करे, उन दोनों को जानते हुए मैं कह सकता हूं कि ये मोदी के लिए सिर्फ एक फोटो अपॉर्चुनिटी मात्र है और उसको भी वो मेरे ख्याल से थोड़ा सा ही शायद भुना पाएंगे, क्योंकि सब जानते हैं और Pope भी जानते हैं कि ना मोदी बदले हैं ना हिंदुस्तान में ग्राउंड रियलिटी बदली है, जहाँ पे मुसलमानों पर, ईसाइयों पर, दलितों पर, आदिवासियों पर अत्याचार जिस चरम सीमा पर है वहां से रत्ती मात्र भी नीचे नहीं उतरा है।
लेकिन सवाल ये है कि क्या इंसान बदल नहीं सकता सर? क्या आइडियोलॉजी बदल नहीं सकती है?
बाइबल में भी एक आदमी था, सॉल, सिपह सालार था, और वो रातों रात बदल गया, उसका दिल बदल गया, क्योंकि उसका दिल जब वो सिपह सालार था तब भी ठीक था, उसको जो हुक्म दिया गया था वो वो उसको दिखाता था। तो कोई पुलिस वाला जिस तरह से रिटायर होने के बाद आरएसएस का बन जाता है, मैं मान सकता हूं कि कोई पुलिस वाला एक ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट बन जाए, वहां तक तो मैं मान सकता हूं। मगर जिस आदमी को बचपन से ही ये ट्रेनिंग दी गई है कि आपको मुसलमानों से बैर रखना है, आपको ईसाइयों से बैर रखना है, आपको दलितों से, जिसको आप छोटी जात कहते हैं, उनसे बैर रखना है, आपको एक ऐसे भारत की परिकल्पना करनी है जहाँ पे आप जैसे लोगों का राज हो, जहाँ पे किसी और को कोई जगह ना हो, जहाँ पे अगर कोई आदमी आना मांगता हो तो उसको दूसरे दर्जे का नागरिक बन के रहना पड़े। उस ट्रेनिंग से टूट पाना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि वो ट्रेनिंग ही नहीं रह जाती है, वो धर्म बन जाता है। मोदी जी का धर्म, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की जो ट्रेनिंग है, जो वहां पे घृणा सिखाई जाती है, जो घृणा को वेपनाइज किया जा सकता है, ये राज तिलक करके भी उससे बदले नहीं है ये।
लेकिन आ, सर पॉलिटिकल साइंस में हम लोग कुछ पढ़ते थे, कुछ स्कॉलर्स ये कहते थे कि आइडियोलॉजी जो भी हो, जब बीजेपी जब मतलब पावर में आती है तो थोड़ा बहुत वो सेंटर की तरफ जाती है, जब अपोजिशन में होती है तो थोड़ा ज्यादा कट्टरवादी हो जाती है। तो मान लीजिए 2014 में इलेक्शन, सॉरी 24 में इलेक्शंस होने वाले हैं, तो कुछ अगर ईसाइयों का वोट भी अगर Hindutva वाले को मिल जाए तो उनका काम बहुत आसान हो जाता है, तो कुछ दिल तो बदल सकता है सर।
नहीं, यहीं पर यहाँ पे इनकी पोल खुल जाती है, क्योंकि ईसाई जिनकी संख्या शायद तीन करोड़ के आसपास है, सवा तीन भी हो सकती है, वो कहाँ कहाँ पे उनकी वजूद है। उनका वजूद है केरला में, जहाँ पे वो और मुसलमान मिलके शायद पचास प्रतिशत बनते हैं। उनका वजूद है मेघालय में, नागालैंड में, जहाँ के मैंने पहले भी कई बार कहा है, एक सीट है, जहाँ पर पॉपुलेशन एरिया कितना भी हो, दिल्ली के किसी भी कस्बे से कम है। कहाँ पे ले जाएंगे ये? बाकी जगह कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्रा वगैरह वगैरह, वहां पर इनको हिंदू वोट चाहिए। और कई एक जगह दो सौ सीटों पर मुसलमान अगर इनके खिलाफ है तो ये कांप जाएंगे।
तो इनको ईसाइयों के सामने कुछ शोशा करने की, ये करने की कोई खास इनको ज़रूरत नहीं है, मगर इनको दुनिया के सामने अपने आप को अच्छा दिखाने की ज़रूरत है। और वहाँ पर यहाँ तो बेचारे Pope शरीफ आदमी है, उन्होंने उनके मुंह पे भाव नहीं आया जब इन्होंने झप्पी मारी, मगर बाकी जगह Rome में और ग्लासगो में तो लोगों ने भौहें तान ली कि क्या आदमी कर रहा है, बिना मास्क के, हमने कहा भी नहीं है और हमारे झप्पी मांग रहा है।
लेकिन सर पावर, इख्तदार, सत्ता का भी तो कुछ, उसका भी तो आकर्षण, कुछ अट्रैक्शन होता है। तो क्या ईसाइयों को आ, मंत्री नहीं बनना है, क्या मिनिस्टर नहीं बनना है, क्या उनको ताकत नहीं चाहिए? तो वो भी तो जा सकते हैं।
जाते हैं। उत्तर प्रदेश में भी मुसलमानों को एक तबका और एंग्लो इंडियंस का एक तबका आदित्यनाथ के साथ है, बिशप के साथ है। केरला में कई बिशप्स मोदी को नहीं, मोदी की सरकार के साथ आना मांगते हैं कि शायद उनके जो जो कसूर है या उनको कुछ मिल जाए या उनको और उनकी इंस्टीट्यूशंस पे, स्कूल और कॉलेज और अस्पतालों के ऊपर सरकार का कहर ना आए। ये हो सकता है, मगर जैसे मैं कह रहा हूँ, मोदी की सरकार बिना ईसाइयों के चल रही थी अभी तक। अभी रिसेंटली जॉन बरला एक गृह राज्य मंत्री बने हैं, कई सालों तक बिना ईसाइयों के चली है। सारे प्रांतों में जहाँ भाजपा की सरकार है कोई ईसाई मंत्री नहीं है। और उत्तर प्रदेश में तो ये कहते थे कि बिना मुसलमानों के हम जीत लेंगे। तो इनकी नज़र में अल्पसंख्यकों को कोई खास वजूद नहीं है। अगर उनका कुछ है तो दुनिया की नज़र में अपनी इमेज कैसे बना सकते हैं, इनके दोस्त लोग कैसे कह सकते हैं कि यहाँ पे आप आइए, इन्वेस्ट कीजिए। उस हद तक ये माइनॉरिटीज को कभी-कभी तलब कर लेते हैं। मगर इन्होंने जब हमारा एक, एक डेलीगेशन इनसे मिलने गया था इनके पहले सत्र में, तो उनको इन्होंने साफ कहा था, धिक्कार दिया था एक तरीके से, और कहा था कि मैं जानता हूं आप मेरे साथ कभी नहीं आओगे, साफ कहा था। और ठीक ही कहा था, क्योंकि जो सभ्य ईसाई है, पढ़ा लिखा ईसाई है, वो इतना अपने आप में नहीं घुसा हुआ कि मेरे मैं ठीक हूं, मेरा पड़ोसी का कत्ल हो जाए मेरे को कुछ फर्क नहीं पड़ता। वो देख रहा है कि मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है, वो देख रहा है आदिवासियों के साथ क्या हो रहा है, वो देख रहा है दलितों के साथ क्या हो रहा है, वो देख रहा है महिलाओं के साथ क्या हो रहा है, हिंदू महिलाओं के साथ क्या हो रहा है। उसकी आंखों में शर्म तो है, पड़ता है, उसका दिमाग तो है, वो जानता है कि इस आदमी को सत्ता की भूख है, इसके अलावा हमारी इसको कोई चाह नहीं है। रहा आपने दूसरा सवाल किया कि क्या ईसाई इंडिविजुअल्स चर्च के बाहर ईसाई नहीं मांगता कि मैं इस कमीशन में आ जाऊं, मेरे को पोस्ट मिल जाए, मेरी बीवी को मिल जाए, मेरे को लोन मिल जाए, शायद जानता होगा, इक्का दुक्का वो अपने तरीके से करेंगे। उससे पूरे जो समूह है हमारा तीन करोड़ सवा तीन करोड़ का, उसको क्या फायदा होगा?
लेकिन सर आ, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि जॉन दयाल साहब की जो आइडियोलॉजी है वो हमेशा से Hindutva के अगेंस्ट में रही है, तो जिस तरह से ईसाइयों के बीच में बीजेपी का थोड़ा बहुत असर बढ़ रहा है उसको ये तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। जी।
नहीं नहीं, मैं Hindutva के खिलाफ हूँ।
आपको वो समझ रहे हैं कि आप दूसरे कैंप के आदमी हैं।
नहीं, यकीनन मैं दूसरे कैंप का आदमी हूँ, मगर मैं Hindutva के खिलाफ हूँ, मैं इस्लामिक फंडामेंटलिज्म के खिलाफ भी हूँ, मैं ईसाई फंडामेंटलिज्म के खिलाफ भी हूँ, और जो बुद्धिस्ट फंडामेंटलिज्म है जिसकी आप बर्मा में और श्रीलंका में देख रहे हैं, उसके लिए मैं तो जब मैं श्रीलंका से रिपोर्टिंग करता था कभी कभी जाके, तब से उसके खिलाफ लिख रहा हूँ। फंडामेंटलिज्म और जिसको वेपनाइज कर दिया गया है उसके खिलाफ उसमें तो कोई दो राय है ही नहीं। मगर मैं हिंदुओं के, मुसलमानों के, बुद्धिस्टों के खिलाफ नहीं हूँ। मेरे घर में कई हिंदू हैं, मेरे बहुत निकटतम रिश्तेदार ने हिंदुओं से शादी की है, मेरे बेटे ने हिंदुओं से शादी की है। तो मैं Hindutva में और हिंदुओं में फर्क मानता हूँ। और जो मोदी छाप Hindutva है, जो आदित्यनाथ बिष्ट छाप Hindutva है, जो आरएसएस छाप Hindutva है, वो तो एक अलग दर्जे का Hindutva है। उसकी आंखों में किसी के लिए कोई लिहाज नहीं है, तो सभी जानते हैं। अगर नहीं जानते होते तो ये साठ प्रतिशत वोट लेके आते, तीस प्रतिशत वोट के ऊपर जीत के नहीं आते।
सर, यहाँ का जो ईसाई है, आप बार बार कहते हैं कि उसमें ज़्यादातर जो तादाद है यहाँ के जो गरीब लोग थे, जो महकूम लोग थे, जो वंचित लोग थे, जो दलित पिछड़ा आदिवासी लोग थे, वो लोग ज़्यादातर आदिवासी हैं और वो लोग मुक्ति पाने के लिए, निजात पाने के लिए उन्होंने ईसाई धर्म को कबूल किया। लेकिन मैं देखता हूं कि चाहे मुख्य धारा का मेन स्ट्रीम का सोशल साइंसेज हो या जो एकेडमिक जगत हो, जो पत्रकारिता हो या जो इस तरह के Hindutva की पार्टियां, वो ईसाइयों को धर्म परिवर्तन, भारत की एकता और अखंडता के लिए एक चैलेंज, ऐसे सवालों तक ही समेट के क्यों रख देते हैं? ये ये बहुत ही दुख की बात है। जी।
नहीं, एक तो उनकी समझ में नहीं आ रहा कि हो क्या रहा है। उनकी समझ में बाबा साहब अंबेडकर का वो स्लोगन नहीं समझ में आ रहा है। वो नहीं समझ पा रहे हैं कि कास्ट कितना बड़ा शोषण है। आज की तारीख में कोई मुगल हिंदू का शोषण नहीं कर रहा है। अंग्रेजी राज नहीं है यहाँ पर जो ईसाई कह सकते थे आप उनको। हालांकि अंग्रेजी राज में भी ईसाइयों का बड़ा शोषण हुआ है, क्योंकि शोषण करता है अमीर आदमी, शोषण करता है रजवाड़ा के लोग, वो सब इंग्लिस्तान के साथ थे, कोई गरीब ईसाइयों के साथ थोड़ी थे। तो यहाँ पर ये अगर सोशल साइंसेस के भी लोग कहते हैं कि हम लोग पलड़ा हिला रहे हैं, किश्ती को हिला रहे हैं, तो एक तरीके से ठीक कह रहे हैं। अगर आप फादर Stan Swamy की तरह जाके आप आदिवासियों को कहेंगे पत्थरगाड़ी करो, आदिवासियों को कहेंगे कोई आपकी जमीन ले रहा है, कोई आपका जंगल ले रहा है, कोई आपका जल ले रहा है, उसके खिलाफ आवाज उठाओ, क्योंकि ये आपकी धरोहर है, चुरा रहा है वो आदमी। और इसको आप कहेंगे कि ईसाई यहाँ पर इसको राइस क्रिश्चियन बनाने के लिए आया है, वो आपको उल्लू बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि ताकि ये ना कह पाए कि हम शोषण कर रहे हैं, और जो वहां पे फादर Stan Swamy है वो शोषणकर्ताओं के खिलाफ लोगों को जागरूक कर रहे हैं। कभी आप उसको माओवादी कह देते हो, कभी आपको ईसाई कह देते हो, कभी इसको और फंडामेंटलिज्म कुछ और तरीका का नाम दे देते हो। शोषण को रोकने के लिए, शोषित को एक नया सूर्य दिखाने के लिए, जो भी आएगा उसके खिलाफ साजिश दी जाएगी और उसको एक, एक नाम दिया जाएगा, एक गाली दी जाएगी कि ये फला है, ये पाकिस्तान का एजेंट है, ये अंग्रेजों का एजेंट है, ये जाने किसका एजेंट है।
सर, जिस तरह से दूसरे रिलीजियस कम्युनिटीज में डाइवर्सिटी होती है, जैसे मुसलमानों में है, हिंदुओं में है, उसी तरह से ईसाइयों में भी है, तो क्या आपको लग रहा है कि वो उस डाइवर्सिटी को, चाहे वो रीजनल डाइवर्सिटी हो या सेक्ट की बुनियाद पे हो, मसलकी हो, इसकी बुनियाद पे शायद जो फॉल्ट लाइन थोड़ा एग्जिस्ट कर रहा है उसको वो बढ़ा चढ़ा के अपने फायदे में इस्तेमाल करके कुछ ईसाइयों को बांटने की कोशिश क्या Hindutva की तरफ से हो रही है?
बहुत
अगर हो रही है तो इसे कैसे रोके?
देखिए, पांच तरीके की डाइवर्सिटीज है ईसाई धर्म में। एक तो क्योंकि ईसाई धर्म हिंदुस्तान में है, अगर चीन में होता, जापान में होता तो कोई और फॉल्ट लाइन आती, मगर क्योंकि यहाँ पे हिंदुस्तान में है तो सबसे बड़ी फॉल्ट लाइन आती है जाति की। एक बहुत तबका आदिवासी और दलित है। कुछ तबका जो कोस्ट क्या है वो है जिसको आप कह सकते हो नाविक है, मछुआरा है, और कुछ तबका ट्रेडिंग में है, बड़े एग्रीकल्चर में है, अपने आप को उच्च जाति का मानता है। तो एक तो जाति का आया। दूसरा है जैसे मुसलमानों में कोई शिया और सुन्नी है, हमारे यहाँ डिनोमिनेशनल फर्क है कैथलिक्स में और नॉन कैथलिक्स में। कैथलिक के अंदर तीन किस्म के कैथलिक हैं, सिरो मलाबार, सिरो मलंकरा और लैटिन। मैं Latin कैथलिक हूँ, तो ये मेरी बीवी सिरो मलंकरा है, तो ये फर्क है। एक और फर्क आता है, जैसे हमने ठीक कहा, जेंडर का, मर्द और पुरुष, पैट्रियार्की और एक नई सोच जो महिलाओं में आ रही है, डाउरी के खिलाफ, बाकी चीजों के खिलाफ। एक और बाकी लोगों की तरह इकोनॉमिक डाइवर्सिटी है। मैंने बताया दिल्ली में, कलकत्ता में, मैंगलोर में, गोवा में और बॉम्बे में ईसाई का तबका थोड़ा ऊंचा है, पेशे में है, इंजीनियर्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, दुकानदारी करते हैं, छोटी या बड़ी, इकोनॉमिक है। दूसरा गरीब है, ये जो डाइवर्सिटीज है, इनकी जो इंटरसेक्शनैलिटी है, उसको ऐसे आरएसएस घुस जाएगा, बड़ा मुश्किल है, बड़ा मुश्किल है। और मैंने आपको बताया था जो पॉलिटिकल और ज्योग्राफिक डाइवर्सिटी है वो बहुत है। जहां पर ईसाई तबका है किसी तादाद में इलेक्शन में करने के लिए, तो 5 सीट केरला में और 3 सीट नॉर्थ ईस्ट में, 8 सीट आप कह सकते हो, और गोवा में शायद एक मिल जाए, ना भी मिले पार्लियामेंट की। इनके आगे ईसाइयों की कुछ चलती नहीं है। 540 सीटों में से अगर आप कहते कि 54 सीटें भी आ रही हैं तो मैं मान लेता, उसमें 5 सीटों के ऊपर आप लड़ाई कर रहे हो। जो नॉर्थ ईस्ट की असेंबलीज है जिनको आप कह रहे हो आज भाजपा का राज है, भाजपा का राज नहीं है। नॉर्थ ईस्ट की प्रथा रही है कि जो तत् राजा दिल्ली में, वहां पर वो ऐसा ही रहेगा, क्योंकि उसको रिसोर्सेज चाहिए। उसको जब सेंटर का गुस्सा हो जाएगा तो अरुणाचल, सिक्किम, नागालैंड, मेघालय, मणिपुर, त्रिपुरा, यहाँ पे पैसा नहीं जाएगा तो क्या करेंगे? यहाँ पे रोड के लिए पैसा नहीं जाएगा, खाने के लिए पैसा नहीं जाएगा, सेंट्रल फोर्सेस के जो दुकानदारी से पैसा आता वो नहीं होगा। तो वहां का जो आदमी है, वहां की जो सरकार है, वहां के जो पॉलिटिक्स है, सेंटर की मोहताज है। केरला में ऐसा नहीं है। केरला में डिविजन्स हैं, एक इलाके में मुसलमान स्ट्रांग है, एक इलाके में ईसाई स्ट्रांग है, और ऊपर सारे इलाके में हिंदू है, जो कि सीपीएम के साथ भी है, कांग्रेस के साथ भी है, कभी कभी दूसरे वजूद भी उसका होता है, कुछ ट्राइबल हैं, कुछ दलित हैं। तो केरला में आप कह सकते हो कि ईसाई को पटा के आप थोड़ा पॉलिटिकली डाइवर्ट कर सकते हो, ईसाई को पटा के आप उसको सीपीएम के खिलाफ लगा सकते हो, ईसाई और मुसलमानों के आपस में तनाव बढ़ाकर आप खेल सकते हो, वहां तो हो सकता है। मगर वहां पर 20 सीटों में से कुल मिलाकर 5 सीटों के ऊपर ये बात आएगी। तो अगर पूरे हिंदुस्तान में आप कह लें 20 सीटें भी मान लो अगर आप, जो कि मैं कह रहा हूँ नहीं पॉसिबल है। अब कर्नाटक में जिसको आप कहते हो आ, ये जो कोस्टल बेल्ट है कर्नाटक का, और तमिलनाडु के कुछ एरियाज और आंध्रा के कुछ एरियाज, इनको छोड़ के ईसाइयों को कहाँ वजूद है? म्यूनिसिपल सीट तो जीत नहीं सकते अपने आप, म्यूनिसिपल सीट अपने आप नहीं जीत सकते जबकि किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ ना हो, या कांग्रेस के साथ, या भाजपा के साथ, या तेलुगु देशम के साथ, या वाईएसआर के साथ, या गोमंतक पार्टी के साथ। अपने आप को इंडिपेंडेंट ईसाई खड़ा हो जाए तो जीत नहीं सकता एक कॉर्पोरेशन की सीट। तो
लेकिन सर जी, लेकिन हर चीज तो सीट तक महदूद नहीं की जा सकती है। ईसाई समाज के पास बहुत सारे एजुकेशनल और आपको कहें कि हेल्थ से रिलेटेड बहुत सारे इदारे चलते हैं। उसके अलावा ईसाई समाज में एक अच्छी खासी तादाद में पढ़े लिखे लोग यूनिवर्सिटीज में, जर्नलिज्म में और दीगर जगह पे हैं। तो सोच सकता है Hindutva का ऑर्गेनाइजेशन भी कि अगर इस रिसोर्सेज को हम टैप कर लें, इनको अपनी तरफ कर ले, तो शायद उनका काम आसान हो जाए। शायद इससे भी आपकी तरफ वो लालच भरी निगाहों से देख रहे हों कि शायद कुछ हमारे एजेंडे को ये आगे बढ़ाने में ये लोग रोल अदा कर दें।
दिल्ली, बॉम्बे, पंजिम, बैंगलोर, मैंगलोर को छोड़ के आप, और शायद चेन्नई, आप कोई प्रांत बताइए जहाँ पे पांच ईसाई आपको पूरे प्रांत की पत्रकारिता में दिखते हों। और पूरे हिंदुस्तान में आप मेरे को दस ईसाई संपादक बता दीजिए जो संपादक है, जिनके ऊपर कंट्रोल है। ये मत मिथ्या है। ये हम दिल्ली में जॉन, वर्गीज, जोस, पांच छह नाम दिल्ली में, पांच छह नाम वर्गीज एक्सेट्रा केरला में, बॉम्बे में कोई डिसूजा, बैंगलोर में कोई डिसूजा, चेन्नई में कोई देवसहायम मिल जाता होगा आपको। तो आप सोचे पूरा छाए हुए हैं। नहीं है। हिंदी पत्रकारिता में कितने ईसाई हैं, उर्दू पत्रकारिता में कितने ईसाई हैं, तमिल पत्रकारिता में, तेलुगु पत्रकारिता में कितने ईसाई हैं। तो ये तो बात नहीं है। इंस्टीट्यूशन जो आप हमारे चलते हैं, आप आप ठीक कह रहे हैं, उन इंस्टीट्यूशन में कौन पढ़ता है? पिचानवे प्रतिशत हिंदू पढ़ता है, पिचानवे प्रतिशत। और कई कई प्रांतों में तो चार हजार की क्लास में, चार हजार के स्कूल में आपको चालीस ईसाई भी नहीं मिलेंगे, मध्य प्रदेश के कुछ इलाकों में। ये मैं आंखों देखी मैं अपनी बता रहा हूँ आपको। आपको दिल्ली में, सेंट स्टीफेंस कॉलेज में, बैंगलोर में, बॉम्बे में और केरला में मिलेंगे ईसाई पंद्रह प्रतिशत, बीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत, और कई जगह सेंट स्टीफेंस कॉलेज में चालीस प्रतिशत तक। मगर सेंट स्टीफेंस कॉलेज में, जो मेरा पुराना कॉलेज है, पूरे हिंदुस्तान से ईसाई आता है। दिल्ली का ईसाई सिर्फ नहीं है वहाँ पर, पूरे हिंदुस्तान से आता है। सेंट जेवियर बॉम्बे में, सेंट जेवियर कैलकाटा में, सिम रांची में, और इस इनमें पूरे प्रांत, पूरे देश के लोग आते हैं। तो उनकी तरह से मत सोचिए कि इंस्टीट्यूशन से आपको गुडविल मिल सकता है, पावर नहीं मिल सकता। और आप जान रहे हैं हमारे संस्थाओं से कौन निकलता है? अडवाणी, जिसका बस चले तो ईसाई को खत्म करते, जेटली, कौन निकल रहा है हमारे?
सर, आप आपने अपनी बातों में कहा कि जो सियासी जो वजन है वो ईसाई कम्युनिटीज की, मतलब अफसोस की बात है कि भारत में उतना ज्यादा नहीं है, लेकिन आप Hindutva के पत्र पत्रिकाओं को, उनके मैगजीन को आप उठा के देखिए तो एक सांस में मुसलमान के खिलाफ भी बोलते हैं और एक सांस में ईसाई के खिलाफ भी बोलते हैं। तो आपसे इतना डर भी क्यों है आपकी कम्युनिटी को लेके, इतना मतलब Hindutva वाले लोग इतना डरते भी क्यों हैं?
एक तो पहले जो कास्ट स्ट्रक्चर है उसमें सारे मालिचों के खिलाफ घृणा है, मलेच मुसलमान को भी कहते हैं, मलेच ईसाई को भी कहते हैं, मलेच कोई भी विदेशी आए उसको कहते हैं। अदर का नाम मलेच रख दिया है। तो एक तो उनकी कास्ट स्ट्रक्चर में हम फिट नहीं होते हैं, दूसरा हम इनकी कास्ट स्ट्रक्चर को कुरेद रहे हैं। मैंने खुद माना है, मेरा भी एम यही है, बाबा साहब अंबेडकर का भी एम था कि कास्ट स्ट्रक्चर कुरेदे ताकि हर एक को स्वतंत्रता हो। और अगर भारत कास्ट स्वतंत्र है तो आइडियोलॉजी का प्ले होगा, तब मैं मेरी आइडियोलॉजी के लोगों के साथ मिलके अपनी विपरीत आइडियोलॉजी के खिलाफ लड़ूंगा, तो हमारे लिए लेवल प्लेइंग फील्ड एक अलग डेफिनेशन में होगा, धर्म के हिसाब से नहीं होगा, कास्ट के हिसाब से नहीं होगा।
आखिरी सवाल, अगर आपसे प्रधानमंत्री जी मिलने के लिए आए तो आप ईसाई समुदाय और ईसाई कम्युनिटीज के किन किन मसाइल को उनके सामने रखेंगे और कहेंगे कि प्रधानमंत्री जी आप जिस तरह से हिंदुओं के प्रधानमंत्री हैं और जिस तरह से दूसरे लोगों के हैं, आप हमारे कम्युनिटीज के हैं, तो इन इन इश्यूज पे आप जरा ध्यान दीजिए, ये हमारे खिलाफ खतरे हैं, क्या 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 सलाह देंगे अगर आपसे आपके घर पे मिलने प्रधानमंत्री जी आए?
मैंने कभी किसी ईसाई डेलीगेशन को प्रधानमंत्री से मिलने से नहीं रोका है, क्योंकि मेरा मानना है प्रधानमंत्री भारत के प्रधानमंत्री हैं, सरकार के साथ हमको एंगेज करना है, सरकार के साथ निगोशिएट करना है, सरकार को सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़ा करना है, सरकार के खिलाफ नारे लगाने हैं, सरकार नहीं होगी तो हम कहाँ जाएंगे, वो बात अलग है। मगर क्या जॉन दयाल मोदी से मिलेंगे? किस मुद्दे पे मिलेंगे? मैं उनको कहूंगा ईसाई को कुछ नहीं किया, तुम मुसलमान की हत्या करना बंद करो, तो क्या कहेंगे? जब डेलीगेशन जाता है तो उनको कई बार वो बोल भी देते हैं, अच्छा आप जॉन दयाल को नहीं लाए। और मैं भी इसी वास्ते किसी डेलीगेशन में ना उनसे मिलने जाता हूँ ना गृह मंत्री से मिलने जाता हूँ, क्योंकि मेरी शक्ल देखते ही जो मुद्दे के लिए लोग बात करने आए थे उससे भी करके वो बड़ा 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 गली गलौज पर आ जाएंगे।
तो आप बिल्कुल भी पूरी उम्मीद नहीं है?
नहीं, मेरा ख्याल है मोदी जी की जो मीटिंग थी Pope से, उससे ईसाइयों को तो कोई फायदा होने वाला नहीं है। और अगर मोदी सोच रहे हैं कि उस मीटिंग से और उस झप्पी की फोटो से गोवा के लोगों को पटा लेंगे तो बहुत मूर्खता कर रहे हैं। गोवा में जब कांग्रेस की सरकार पिछाड़ी गई थी, करप्शन पे पिछाड़ी गई थी, आज करप्शन चरम सीमा पे दोबारा है। आज वहाँ की इकोलॉजी के साथ बलात्कार हो रहा है। गोवा का ईसाई शब्द एकदम शुद्ध है जिसको कहते हैं, वो उसको भाजपा से, चाहे कांग्रेस को प्यार करे मैं नहीं जानता, चाहे ममता को प्यार करे मैं नहीं जानता, चाहे आपको वोट दे मैं नहीं जानता, और ना मेरे जाने की कोई भी आए, मगर अगर आप सोच रहे हैं कि वहाँ का ईसाई जिसकी तनख्वाह शायद पच्चीस प्रतिशत है, कमी है, ज़्यादा पचास प्रतिशत नहीं है, वो तो आप सोच रहे हैं कि गोवा पूरा ईसाई प्रांत है, ऐसा नहीं है, बहुत छोटा इलाके में ईसाई कंसंट्रेटेड है। तो अगर आप सोच रहे हैं, हालांकि इस बारी पंद्रह लोग एम एल एस तीस में से ईसाई हैं, मगर कई कम भी होते हैं और ये बटे बटे हुए हैं, इससे इनको कोई ज़्यादा फायदा होने वाला नहीं।
शुक्रिया सर, आ, आपने हमें इस बहुत ही सेंसिटिव और बहुत ही हसास मसले पे बहुत आसानी से आ, हम हम लोगों को बहुत सारी बातें बताई। जो बात मैं अगर समराइज करने की इजाज़त सर दें तो मैं ये कहना चाहूँगा कि Dr. John Dayal का मैसेज यही है कि Pope से प्रधानमंत्री जी Modi जी की जो मुलाकात थी ये बिल्कुल एक फोटो खिंचाने वाला सेशन था और वो चाह रहे हैं कि Pope से मिलके कुछ इलेक्शंस में उनको कुछ फायदा हो जाए, लेकिन जॉन दयाल साहब का कहना यही है कि जो घाव यहाँ के जो वंचित तबके जो डिप्राइव्ड सेक्शंस के ऊपर ये सरकार ने जो जख्म दे दिया है, जो घाव दे दिया है, वो सिर्फ फोटो खिंचा लेने से और हैंड शेक करने से इतनी जल्दी से भरने वाला नहीं है। Sir thank you very much हम लोगों से बात करने के लिए।
शुक्रिया।